हेलो दोस्तों, gsvaani में आप सभी का स्वागत है। मैं यश चंद्रा। एक अमेरिकन एजेंसी है national oceanic and atmospheric administration, इसने एक पूर्वानुमान लगाया है कि आने वाले समय में 2024 में Super El Nino आने वाला है। तो Super El Nino जानेंगे, उससे पहले हमें जान लेना पड़ेगा कि अल_निनों क्या है। उत्तरी गोलार्ध में मार्च से मई 2024 तक मजबूत अल_निनों आने की संभावना है। ऐतिहासिक रूप से मजबूत ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अभी तक इस तरह के अल_निनों नहीं आए हैं। अल_निनों मुख्य रूप से क्या है, दक्षिणी अमेरिका के पास गर्म प्रशांत महासागर की पानी की विशेषता है। वैश्विक मौसम पैटर्न को प्रभावित करता है, खाद्य उत्पादन, जल संसाधनों, समग्र कल्याण को प्रभावित करता है। डिटेल में बताने वाला हूं, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। एक एक पॉइंट्स को यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मैं एलोबरेट करने वाला हूं, जिससे कि आपको क्लियरिटी बहुत अच्छे से हो जाएगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं यह एक मौसम संबंधी, अ, जो है परिदृश्य दिखाया गया है। यह देख सकते हैं, यह जो स्थिति अभी बनी हुई है इसको लानीना कहा जाता है। जब तक आप लानीना नहीं समझेंगे तब तक आप अल_निनों नहीं समझ पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लानीना समझ लेते हैं। यह मुख्य रूप से जो प्रशांत महासागरीय क्षेत्र है, आप यहां देख पा रहे हैं पैसिफिक ओशन लिखा हुआ है, तो यह प्रशांत महासागरीय मौसमी दशा होती है। लानीना के अंतर्गत क्या होता है, आप यहां देख पा रहे हैं, यह आपका उत्तरी अमेरिका है और यह दक्षिणी अमेरिका है। यहां पर पेरू नामक एक देश है दक्षिणी अमेरिका में, हालांकि इधर भी इसका प्रभाव रहता है मैक्सिको वगैरह तक। यहां आप देख रहे हैं कि दो रंगों में दिखाया जा रहा है, यहां यह पिंक रंग में है और यहां पे आप देख पा रहे हैं कि यह गहरा नीला कलर दिखाई दे रहा है। यह जो रंग है यह ठंडे पानी को प्रदर्शित कर रहा है, यानी कि यहां पर ठंडा जल है, और यह जो स्थिति है यह गर्म जल को प्रदर्शित कर रहा है, यानी कि यहां पर गर्म जल है। उसके अलावा आप यहां देख पा रहे हैं डॉट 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 ये व्हाइट कलर का जो दिख रहा है एरो, यह ट्रेड विंड्स हैं, व्यापारिक पवनें हैं, व्यापारिक हवाएं हैं जो पृथ्वी पर सामान्य रूप से चलती रहती हैं। अब छोटी-छोटी बातें हैं दो तीन, जब आप समझ लेंगे तो इसे समझना और आसान होगा। जैसे जहां पर भी गर्म हवा या गर्म जल होता है तो उसकी प्रकृति होती है ऊपर उठने की ओर, वो ऊपर उठेगा, गर्म हवा होगी या गर्म पानी। तो जब कोई हवा या पानी ऊपर उठेगी तो नीचे स्थान खाली होता है, तो इसे बोला जाता है लो प्रेशर। मैं इसे एलपी से शो करूंगा, आप समझ लीजिएगा। और जहां पर हवा विंड्स जो अवतलन होता है, हवाएं उतरती हैं, ठीक है, या फिर जहां ठंडा जल होता है, तो वैसी परिस्थिति में वहां पर हाई प्रेशर क्रिएट होता है, जिसे मैं एचपी से संबोधित करूंगा। इतना क्लियर हो गया होगा आपको कि जहां पर ठंडा है, हवाएं उतर रही हैं, पानी ठंडा है, वहां हाई प्रेशर की स्थिति बनेगी। जहां पर हवाएं गर्म हैं, जल गर्म है, हवाएं ऊपर उठेंगी, वहां पर एलपी का प्रेशर, एलपी की स्थिति बनेगी, जिसे लो प्रेशर कहेंगे।
अब यहाँ क्या होता है, जब जहाँ पर ठंडा जल होगा तो ठंडा जल भारी होता है, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है, ठंडा जल का अवतलन की स्थिति, ठंडा जल नीचे जाता है और गर्म जल ऊपर उठेगा। यहाँ पर जब ये व्यापारिक पवनें चलती हैं तो क्या करती हैं, इधर से जो जल होता है उसे शिफ्ट कर देती हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप यहाँ दिख रहा है, इसके तटवर्ती क्षेत्रों में इंडोनेशिया के आसपास, तो ये ठेल ठेल के जो ऊपर सतही पवनें होती हैं, ठेल ठेल के गर्म पानी को यहाँ पहुंचा देती हैं। तो जब गर्म पानी वहां से हट गया तो नीचे से क्या होगा, अपवेलिंग की प्रक्रिया के तहत नीचे का ठंडा जल ऊपर आ जाएगा। और जब नीचे का ठंडा जल ऊपर आएगा तो अपने साथ जो नीचे न्यूट्रिशंस होते हैं, जो पोषक पदार्थ होते हैं समुद्र के तली में या नीचे की तरफ, वे ऊपर की तरफ आ जाते हैं। तो जब ऊपर की तरफ आ जाते हैं तो आसपास से जो फिश होती हैं, जो मछलियां होती हैं, उनको खाने के लिए, प्रजनन के लिए, भाई जहां पे आसान आवासीय स्थिति होती है, इंसान भी तो वहीं बसना चाहता है। तो जीव जंतु भी जहां आसानी से उन्हें भोजन मिल सके, आवास मिल सके, ब्रीडिंग कर सके, तो वहीं जाएंगे। तो यहां पर बहुत बड़ी मात्रा में फिशिंग वगैरह की अनुकूल परिस्थितियां पैदा हो जाती हैं। चलिए मैं इसको थोड़ा सा साफ कर देता हूं, आशा करता हूं इतना तो आप समझ गए होंगे अब तक। थोड़ा साफ करना जरूरी है, हालांकि मेरे पास दूसरा मैप भी है, लेकिन इसको यहां साफ करने से थोड़ी सी और क्लियरिटी बढ़ेगी। तो यहां क्या होगा, मछलियां ज्यादा आएंगी तो लोगों के रोजगार चलते हैं, जीवन चलता है, फैक्ट्रियां चलती हैं, बिजनेस चलते हैं, व्यापार चलता है, कुल मिला के, ठीक। अब जब यहां इस तरह से जब गर्म वाटर या गर्म वार्म वाटर यहां इकट्ठा हो गया, गर्म जल, तो यहां क्या सिचुएशन बनेगी, यहां ऐसी स्थिति बनेगी, यहां लो प्रेशर बनेगा और यहां पर हाई प्रेशर है। तो जब यहां लो प्रेशर होगा तो हवाएं ऊपर उठेंगी, और जब हवाएं ऊपर उठेंगी तो कंडेंसेशन की प्रक्रिया के द्वारा, संघनन की प्रक्रिया के द्वारा यहां बादल निर्माण होगा, और जब बादल निर्माण होगा तो यहां बारिश होगी। क्षेत्र में पर्याप्त अच्छी खासी स्थिति बारिश होती है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया का जो पूर्वी हिस्सा है यहाँ पर अच्छी खासी बारिश होती है, और ज्यादातर जो ऑस्ट्रेलिया के शहर हैं, ज्यादातर जो रिहायशी इलाके हैं, वे पूर्वी क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, पश्चिम में यहाँ पे डेजर्ट है। तो यह स्थिति क्या है, यह लानीना की स्थिति है। इतना आशा करता हूं आप समझ गए होंगे। अब देखते हैं अल_निनों की सिचुएशन क्या। तो अगर आपने यह वाली तस्वीर ध्यान से देखी है तो इस तस्वीर में आपको कुछ चीजें समझ में आ रही हो कि परिस्थिति बिल्कुल उलट हो गई है। यहां पर परिस्थिति बिल्कुल उलट हो गई है। आपको दोनों सिचुएशन देखना चाहिए। यहां अगर आप देखोगे तो नॉर्थ अमेरिका में यहां देख रहे हैं, ये हाई प्रेशर की सिचुएशन दिख रही है, कूल वेट वेदर यहां दिख रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप दूसरे में देख रहे हैं यहां वार्म हो गया है, आप देखिए यहां की चीजें यहां भी प्रभावित कर रही हैं, ठीक है, इतना समझ लीजिए। अब स्थिति बिल्कुल पलट चुकी है। जो व्यापारिक पवनें होती हैं वे वीक पड़ जाती हैं, व्यापारिक पवनें वीक हो जाती हैं।
ठीक है, ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि यहाँ से सारा जल इधर नहीं आ पाता और कुछ परिस्थितियाँ निर्मित होती हैं, बहुत सारी चीजें अभी अज्ञात हैं। क्या होता है कि अब ये जो जल पहले इधर से इधर आया आ रहा था, अब यह स्थिति उलट जाती है, यहाँ से जल यहाँ जाने लगता है, यहाँ से जल यहाँ जाना शुरू हो जाता है। तो अब जब यहाँ जल जाना शुरू हो जाता है तो यहाँ पर स्थिति क्या हो गई, यहाँ पर ठंडा जल आ जाएगा। तो जब ठंडा जल आ जाएगा तो यहाँ हाई प्रेशर हो जाएगा, और जब यहाँ गर्म जल आ गया तो यहाँ पर लो प्रेशर हो जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर हो रहा होगा। अब जब यहाँ हाई प्रेशर है तो हवाएँ क्या होती हैं, हाई प्रेशर में हवाएँ उतरती हैं, यहाँ बरसात की कोई सिचुएशन नहीं क्रिएट होती, बरसात की कोई संभावना नहीं रहती। और यहाँ क्या होता है, यहाँ जहाँ पहले वाली स्थिति में लानीना की कंडीशन में पर्याप्त मात्रा में यहाँ उच्च वायुदाब होता था, एचपी होता था, अब यहाँ पर्याप्त मात्रा में पानी बरसने लगता है, बहुत ज्यादा बारिश होती है इन सब क्षेत्रों में। और उसके अलावा यहाँ जो भी हमने बताया फिशरी वगैरह के लिए जो है अच्छी कंडीशंस तैयार हो जाती हैं, तो यहाँ उल्टा हो जाता है, मछलियाँ मरना शुरू हो जाती हैं और लगभग एक से डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है इसकी वजह से, और इतना भी टेम्परेचर इनके लिए बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, और मछलियाँ मरना शुरू हो जाती हैं। और एक चीज़, जो नीचे से न्यूट्रिशंस आते हैं वो आना बंद हो जाते हैं, तो क्या होता है, माइग्रेट भी कर जाती हैं मछलियाँ यहाँ से, यहाँ से मछलियाँ चली भी जाती हैं। तो इससे यहाँ की जो इंडस्ट्री है, यहाँ के जो लोग हैं, उनका जीवन व्यापक रूप से प्रभावित होता है। तो यह क्या हुआ, एल नीनो की स्थिति हुई और लानीना की, दोनों हमने देख लिया। आशा करता हूं इतना आपकी समझ में आ चुका होगा। अब इसको कैसे भारतीय मानसून से जोड़ते हैं, इसको थोड़े से समझने की जरूरत है। पहले कुछ कुछ बातें यहां समझ लेते हैं, फिर हम दूसरे मैप में चल के समझेंगे। यहां आप देख रहे हैं हाई प्रेशर क्रिएट हो गया। इससे पहले अगर आपने देखा तो यहां लो प्रेशर क्रिएट था। इसको थोड़ा सा मैं साफ कर दूं तो आसान हो जाएगा। ठीक है, यहां पर अगर आप देख रहे हैं तो यह यहाँ पे जब लो प्रेशर बना हुआ है, ऐसी परिस्थिति में लो प्रेशर है, तो क्या होता है कि जब हवाएँ ऊपर उठती हैं तो ये दो दिशाओं में बट जाती हैं, ये दो दिशाओं में बट जाती हैं इस तरह से। जब ये ईस्टर्न की तरफ जा रही हैं तो ये क्या करती हैं, ये सीधे चलती हुई जाती हैं और यहाँ पर इनका अवतलन होता है, यहाँ उतरती हैं हवाएँ। क्यों? क्योंकि जब ये ऊपर बढ़ती हैं तो इनके घनत्व में विस्तार होता है, तो हवाएँ ठंडी हो जाती हैं। तो जब इधर आने लगती हैं तो और धीरे धीरे जैसे जैसे प्रशांत महासागर को पार करती जाती हैं, हैवी होती जाती हैं। और जब एक समय के बाद जैसे होता है ना, आप चलते चलते थक जाते हैं तो आपको कहीं आराम करने की जरूरत पड़ती है कि हम बैठ जाएं, तो ये हवाएँ भी जब चलते चलते बहुत ज़्यादा भारी हो जाती है तो ये उतरना शुरू कर देती हैं। तो यहाँ जब ये हवाएँ उतरती हैं तो यहाँ पे ये हाई प्रेशर बनाती हैं। ठीक है, यहाँ पे उच्च वायु दाब की स्थिति बनाती हैं। अब ये हवाएँ जब इधर चलेंगी तो वही सिचुएशन क्या होगा, इधर क्या है, इधर आपका हिंद महासागर है। अगर आपको मैप अच्छी तरह से याद है तो आप समझ पा रहे हो यहाँ पे क्या है, हिंद महासागर है। तो जी जब हवाएं हिंद महासागर की तरफ चलेंगी तो वही स्थिति जो यहां पर पेरू तट पे, मैक्सिको के पास, ब्राजील के पास हाई प्रेशर बना रही हैं, वही परिस्थिति आपके हिंद महासागर में होगा, लेकिन स्थान थोड़ा सा दूसरा होगा। वह स्थान कहाँ होगा, आपका मेडागास्कर के पास, मैस्करीन हाई के पास, इन सब जगहों पे होगा। तो चलिए उसको अगले मैप के माध्यम से थोड़ा सा देख लेते हैं। हम अगला मैप लेंगे क्योंकि समझना है पहले, उसके बाद तथ्यों को तो हम देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर नॉर्मल ईयर में हो रहा है, जबकि लानीना की कंडीशन है, ठीक है, ये चीज हमने समझाई। यहाँ पर आप देख रहे हैं एलपी बना हुआ है, तो जब एलपी बना हुआ है तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि हवाएं ऊपर से ऐसे उठेंगी और यहां पर आके अवतलित हो जाएंगी। यहाँ मैस्करीन हाई एक होता है, यहाँ पर भी हवाएं उतरती हैं। तो जब हवाएं उतरेंगी तो जैसा कि मैंने पीछे बताया, यहाँ पे क्या परिस्थिति बनेगी, एचपी की बनेगी, हाई प्रेशर की बनेगी। अब जबकि हाई प्रेशर की परिस्थिति हमारे हिंद महासागर में बनी हुई है और यह गर्मी का मौसम है, ठीक है, यह गर्मी का मौसम है, तो हमारे जो भारतीय मुख्य भूमि पे है, यहाँ सूरज यहाँ पे आया हुआ है, सूर्य इस समय यहाँ पे है, यह इक्वेटोरियल रीजन है, और यह क्या है, यह हमारी जो, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ कर्क रेखा है और सूरज इस समय कर्क रेखा पे होते हैं। तो जब सूरज कर्क रेखा पे होंगे तो जो भारत की मुख्य भूमि पे है यहां पर एक्सट्रीमली लो प्रेशर बना रहेगा। ये आपका जो तिब्बत का पठार है यह भी गर्म होके बिल्कुल लो प्रेशर क्रिएट करेगा, थार का मरुस्थल बिल्कुल गर्म होके लो प्रेशर क्रिएट करेगा। तो जो हवाओं की प्रकृति होती है वह होती है कि हाई प्रेशर से हवाएं लो प्रेशर की ओर भागती हैं, ठीक है, हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ भागती हैं। तो जब हिंद महासागर में, इंडियन ओशन में हाई प्रेशर बना हुआ है, एचपी की स्थिति बनी हुई है, तो एलपी की ओर भागेंगी हवाएं। तो जब इस सतह से, समुद्री जल सतह से भागेंगी मुख्य भूमि की तरफ, भारत की तरफ, एलपी की तरफ, तो ये अपने साथ जलवाष्प लेकर भी जाएंगी। तो वैसी परिस्थिति में वहां पहुंचने पर बरसात होती है, हमारे यहाँ अच्छा मानसून आता है। यह हमने सामान्य स्थिति देख ली, ठीक है, इतना क्लियर हुआ आपको। अब आगे बढ़ते हैं, जब अल_निनों आता है तब क्या बनेगी स्थिति। अब देखिए बिल्कुल अपोजिट हो गई स्थिति। अब यहां पर एचपी बन गया, यहां पे एलपी होना था लेकिन यहां एचपी बन गया। तो जब यहां पर एचपी बन गया तो जो हवाएं यहां से चलती थी और यहां उतरती थी, हाई प्रेशर बनाती थी, तो अब ये हवाएं क्या होंगी, ये वीक हो जाएंगी या खत्म हो जाएंगी। तो यहां पर जितना हाई प्रेशर बनना चाहिए उतना नहीं बनेगा। तो जब हाई प्रेशर ही वीक रहेगा, जहां मान लीजिए कि हम एक अनुमान लगा के चले नब्बे प्रतिशत हाई प्रेशर, मान लीजिए स्पीड में अगर हम देखें, जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं ना तो सौ की स्पीड से चला रहे हैं, अस्सी सत्तर, तो जहां नब्बे बनता था अब यहां तीस बनेगा या चालीस बनेगा।
तो जब 30 या 40 बनेगा तो जो हवाएं यहां से चल के भारतीय मुख्य भूमि पे जाती थी एलपी की तरफ, जो भारत भूमि पे लो प्रेशर बना हुआ है एलपी की तरफ, तो जब ये हवाएं जाती थी तो स्ट्रांग होती थी, मजबूत होती, लेकिन अब ये कमजोर रहेंगी। तो जब हवाएं ही कम जाएंगी तो जलवाष्प भी कम जाएगा, और जलवाष्प कम जाएगा तो बरसात कम होगी, सीधा सा संबंध है। तो अब जहां तक उम्मीद है आपको अल नीनो ला नीना का मतलब समझ आ चुका होगा। तो यह फॉरकास्टिंग की गई है, अनुमान किया जा रहा है, बताया जा रहा है ये अमेरिकन एजेंसी के द्वारा कि इस बार जो अल नीनो आ रहा है वह सामान्य अल नीनो नहीं है, Super El Nino है, बहुत मजबूत अल नीनो है। तो यहां जब जितना ज्यादा मजबूत अल नीनो होगा तो यहां पर लो प्रेशर बहुत तगड़ा बनेगा, यहां पर पेरू के तट के पास, और ऑस्ट्रेलिया के पास तगड़ा हाई प्रेशर बनेगा, एचपी बनेगा। तो यह हाई प्रेशर जितना तगड़ा रहेगा भारतीय मानसून उतना कमजोर होगा। तो इसका सीधा सा संबंध मैंने बना दिया, अब आपकी समझ में आ चुका होगा। तो चलिए कुछ तथ्यात्मक चीजें यहां पर अब देख लेते हैं कि तथ्यों के आधार पर इसने क्या कहा है। अगले साल एक मजबूत अल नीनो की संभावना है, 75 से 80% तक है। यह दर्शाता है कि भूमध्यरेखीय समुद्री सतह का तापमान औसत से कम 1.5 डिग्री सेल्सियस अधिक हो सकता है। ध्यान रखिएगा, इक्वेटोरियल रीजन की बात हो रही है। 30% संभावना है कि तापमान 2 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो सकता है, जो 1997 से 1998 के बीच एक जो अल नीनो आया था और 2015-16 की ऐतिहासिक रूप से वो जो घटनाएं थी उन्हीं के समान होगा या उससे अधिक भी हो सकता है। ठीक है, इसकी वजह से पूरी दुनिया में क्या होगा, बहुत ज्यादा तापमान भी बढ़ सकता है, सूखा भी आ सकता है, बाढ़ भी आ सकता है। अगर आप मैप यहां देख रहे हो तो ऐसी परिस्थिति में क्या होगा, यहां पर जो ये रीजन है यहां पे तापमान बहुत बढ़ जाएगा। ठीक है, यहां पे जहां कभी बारिश नहीं होती थी, डेजर्ट था, वहां बाढ़ आ जाएगी, और यहां पे जहां अच्छी खासी बारिश होती थी यहां सूखा हो जाएगा। बाकी विश्व के अन्य स्थानों पर भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट इसका प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। उत्तरी अमेरिका में एक मजबूत अल नीनो आमतौर पर उत्तरी क्षेत्रों में सूखे और गर्म परिस्थितियों से संबंधित है, जबकि दक्षिणी अमेरिका में सर्दियों में नम मौसम और औसत से थोड़ा नीचे तापमान का अनुभव करता है। भारत की क्या स्थिति होने वाली है, भारत के लिए क्या कैसे प्रभावित करेगा? अल नीनो अक्सर कमजोर मानसूनी हवाओं और शुष्क मौसम से जोड़ा जाता है। वही चीजें मैंने समझाने का प्रयास किया आपको, जिसके परिणाम स्वरूप मानसून के मौसम के दौरान वर्षा कम हो जाती है। Super El Nino की संभावना भारत में विशिष्ट मौसम पैटर्न को बाधित करने के बारे में चिंताओं को बढ़ाती है, जिससे असामान्य और चरम मौसमी एक्सट्रीमली जो, अ, वेदर होगा वो घटनाएं देखी जाएंगी, जिसमें भारी वर्षा, बाढ़, विस्तारित शुष्क अवधि शामिल है। Extreme weather events including heavy rainfall, flooding and extend the dry spells, ठीक है, ये चीजें इसमें शामिल हैं। तो ये एक तरह से आपको थोड़ी-थोड़ी इंफॉर्मेशन और मैंने प्रयास किया कि चीजें आपकी समझ में आ जाए। उत्तरी क्षेत्रों की तुलना में ध्यान दीजिए, दक्षिणी भारत में अल नीनो का प्रभाव आमतौर पर कम स्पष्ट होता है। क्यों? क्योंकि जो उत्तर भारत का स्थिति है वहां पे क्या होता है, हिमालयी क्षेत्र है, तो ये हवाएं क्या करती हैं, ज्यादातर दक्षिण भारत में नहीं रुकती हैं। अगर आपको मैं, मैं यहाँ मैप बनाने का थोड़ा सा प्रयास करता हूं, देखिए इस तरह से, ठीक है, क्या होता है कि हवाएं आई और इस तरह से चली जाती हैं, तो दक्षिण भारत में कम ही रुकती हैं, बरसात होती है, ज्यादातर यहाँ लौटते हुए मानसून से बारिश होती है। लेकिन जब ये हवाएं ही नहीं जाएंगी तो सबसे ज्यादा प्रभावित कौन होगा, उत्तर भारत ही होगा। तो यहाँ क्या है, यहाँ कह रहे हैं कि अल नीनो की, के आधे से अधिक वर्षों ने मानसून के दौरान सूखे का कारण बना है। अखिल भारतीय वर्षा दीर्घकालिक औसत के 90% से नीचे गिर गई है, जो पहले होती थी उससे 90% तक की कमी आई है। मौसम की घटना की तीव्रता जटिल समुद्री और वायुमंडलीय स्थितियों पर निर्भर करती है। और एनओए नवीनतम आंकड़ों के अनुसार नवंबर में अपनी भविष्यवाणी को अपडेट करने की योजना बना रहा है, यानी कि फिर से इसके बारे में की जाएगी। तो चलिए यहां पर हम आशा करते हैं कि आपको ये चीजें अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी और हमने प्रयास किया होगा कि आपको चीजें अल नीनो ला नीना क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई और ऐसी अपडेट आती रहती है तो हम आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।